नमस्कार किसान भाइयों। किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Ridomil Gold Fungicide, जो कि sygenta कंपनी का आता है। इसमें टेक्निकल क्या है, इसका यूज़ हम कौन-कौन सी फसल के अंदर कर सकते हैं, यानी कि इसका उपयोग कौन-कौन सी फसल के अंदर किया जा सकता है, इसका उपयोग हमें किस प्रकार से करना चाहिए, यानी कि इसका उपयोग हम स्प्रे के माध्यम से करें या बीजोपचार के माध्यम से करें। नंबर तीन पर बात आती है कि कौन-कौन सी फंगस को यह फंजीसाइड कंट्रोल करता है, फसल में इसका उपयोग हमें कब करना चाहिए, यानी कि फसल में किस समय इसका छिड़काव करना सबसे ज़्यादा बेहतर रहता है। और बात करेंगे कि कितनी मात्रा इसके काम में लेनी चाहिए। और सबसे लास्ट में हम बात करेंगे इस फंगीसाइड के प्राइस के बारे में। इस प्रकार Ridomil Gold Fungicide के बारे में कंप्लीट जानकारी हम इस वीडियो में लेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और किसान भाइयों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए किसान भाइयों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। sygenta कंपनी का Ridomil Gold Fungicide, जो कि एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड है, यानी कि यह कई प्रकार के फंगस को कंट्रोल करता है। बात आती है इस फंगिसाइड के अंदर टेक्निकल की कि कौन-कौन से टेक्निकल इस फंगिसाइड में मिलते हैं। तो sygenta के Ridomil Gold के अंदर मेटालेक्सिल चार परसेंट प्लस Mancozeb चौंसठ परसेंट डब्ल्यू पी, जो कि पाउडर फॉर्म में आता है, का कॉम्बिनेशन मिलता है। इसमें उपस्थित मेटालेक्सिल एक सिस्टेमिक फंगिसाइड का काम करता है, जो कि पूरे पौधे के सिस्टम में फैलकर उसको फंगस से मुक्त करता है। और इसके साथ जो Mancozeb 64 परसेंट आता है वह कॉन्टैक्ट वार करता है। अब बात आती है कि इसका यूज़ हम कौन-कौन सी फसल में कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, इसका उपयोग हम मुख्य रूप से कॉटन, धान, गेहूं, प्याज, लहसुन, सोयाबीन, अरहर, उड़द और इसके साथ ही बैंगन, टमाटर, मिर्च जैसी सब्जियों में भी हम इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके बाद बात आती है कि इसका उपयोग हमें हमारी फसल के अंदर किस प्रकार से करना चाहिए। तो इस फंगिसाइड का उपयोग अधिकतर किसान भाई बीज उपचार में करते हैं और इसके साथ ही इसका उपयोग स्प्रे के रूप में भी किया जाता है।
यानी कि इसका उपयोग बीज उपचार और स्प्रे दोनों मेथड से ही किया जा सकता है। बीज उपचार के लिए इसकी हम दो ग्राम मात्रा प्रति किलोग्राम बीज के हिसाब से उपयोग कर सकते हैं। बीज उपचार करने के बाद हमें 15 से 20 मिनट तक बीज को छांव में सुखाना चाहिए और इसके बाद ही हमें इसे बिजाई के काम में लेना चाहिए, जिससे कि जो फंगिसाइड है वो इन दानों के ऊपर आसानी से चिपक सके। इसके अलावा अगर हम इस फंगिसाइड का उपयोग स्प्रे के माध्यम से करना चाहते हैं तो भी इसकी हमें दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर खड़ी फसल में छिड़काव करने की आवश्यकता होती है। यानी कि किसान भाइयों, अगर हम एक एकड़ भूमि के अंदर फंगिसाइड का छिड़काव कर रहे हैं और इसके लिए 100 लीटर पानी का उपयोग कर रहे हैं तो 100 लीटर पानी के अंदर 200 ग्राम Ridomil फंगिसाइड की मात्रा को अच्छे से मिलाकर फसल के अंदर छिड़काव करना चाहिए, जिससे कि इस फंगिसाइड के बेहतर परिणाम हमारी फसल के अंदर मिल सकें। इसके बाद बात आती है कि यह जो फंगिसाइड है यह फसल के अंदर जब इसका छिड़काव किया जाता है तो कौन-कौन सी फंगस को यह कंट्रोल करता है। तो यह फंगिसाइड मुख्य रूप से leaf spot, late blight, downy mildew, fruit rot, dieback, rust आदि को प्रभावी रूप से कंट्रोल करता है। और इसका जो रिजल्ट है हमारी फसल के अंदर वो भी लंबे समय तक रहता है, क्योंकि इसके अंदर कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक दोनों प्रकार के फंगिसाइडों का कॉम्बिनेशन होता है। बात करें इसके छिड़काव की, यानी कि फसल में इसका छिड़काव हमें कब करना चाहिए, तो किसान भाइयों, जब भी हमारी फसल अच्छी वेजिटेटिव ग्रोथ कर रही होती है उस समय अगर किसी भी फंगस जो कि हमने पहले जिक्र किया उनमें से किसी का भी अटैक अगर हमारी फसल के अंदर हमें दिखाई देता है तो उस समय हमें इस फंगिसाइड का उपयोग हमारी फसल के अंदर करने की आवश्यकता होती है। अगर हम इसका उपयोग सरसों जैसी फसल के अंदर कर रहे हैं तो सरसों के अंदर हम इसका उपयोग पहली सिंचाई के बाद कर सकते हैं। फंगिसाइड का छिड़काव करते समय हमें इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है कि स्प्रे करते समय जो मौसम है वो बिल्कुल साफ़ होना चाहिए और जो स्प्रे है वो पौधों के अंदर बराबर रूप से होना चाहिए, जिससे कि जो फंगिसाइड का छिड़काव हमने फसल के अंदर किया है और जिस फंगस को कंट्रोल करने के लिए किया है उस फंगस का कंट्रोल अच्छे तरीके से हो सके। सबसे लास्ट में बात आती है इस फंगिसाइड के प्राइस के बारे में कि यह जो फंगिसाइड है यह मार्केट के अंदर हमें किस रेट पर उपलब्ध हो पाता है। तो इसका जो प्राइस है किसान भाइयों, यह 1800 से 1850 रुपये प्रति किलोग्राम के आसपास मार्केट में अवेलेबल हो जाता है।
आपके यहाँ यह फंगिसाइड किस रेट में उपलब्ध है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। किसान भाइयों, आज की वीडियो में हमने बात की sygenta कंपनी के Ridomil Gold Fungicide के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको यह जानकारी उपयोगी लगी होगी, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।